प्रीय मित्रों पिछली वीडियो में हमने चर्चा करी थी कि मेश लगन के कुंडली में सूर्य देवता सेकिंड हाउस में क्या रिजल्ट देते हैं है आज हम चесचा करेंगे कि में इस लगन के कुणडले में सूर्य रेरता थाँ में क्या रिज्यल्ट देख को है तो दोस्तो पहले हैं यह दोखेन कि थाँस किन-किन चीज़ों को रिपरेज़ेंट करता है तो दोस्तो थर्णा उस रिपरजेंट करता है आपके पराकरम को, आपके सहस को, आपके जीवन में होने वाली भागदोड को, आपकी कम्मिकेशन स्कील को रिपरजेंट करता ही है, कम्मिकेशन स्कील किस तरह से बोलते हैं, कि औरल और रिटर्न दोनों तरह की स्कील को रिपर और मंगल आपके प्राकरम साहस को आपके यंगर सिंब्लिंग को दर्साता रीपरजेंट करता है यह एड़रटाइज्मेंट और मीडिया का भी हाउस है दोस्तों तो अभी यहां पर जो सूर्य है वो थड़ा हूस में बैठा है थड़ा हूस में रासी किसकी होती है मरकरी बु आपको जो आपके यंगर सिंब्लिंग है उनके साथ थोड़ा सा मन मुटा हो सकता है यहां पर आपको पराकरमी बनाएगा आपका बहुबल अच्छा होगा यहां पर स्पोर्स एक्टिविटीज को भी देखा जाता है तो आपके खेल कूद में भी रूची होगी नेकिन यं तो आपके छोटे भाई बेनों के साथ आपके रिलेशन हो सकता है कि अच्छे नहीं हूँ क्योंकि सूरिय अगनी का अधिपती है यहां पर सूरिय एक छत्री एग रहा है तो सूरिय में पराक्रम सहास होगा जीवन में जितने भी हाड़ वर कोंगे वो आसानी से कर लेगा भाग दोड़ होगी वो आसानी से कर लेगा और सूरिय की वोईस है वो ऑथर्टी भी है तो उसकी कम्मिनिकेशन स्कील भी बहुत अब जो फिफ्थ हूस का लोड थर्ड हूस में बैठा हुआ है दोस्तों तो फिफ्थ हूस के जो करक्रिक्टिस्टिक्स है कारकत वह उनमें भी बढ़ोतरी कर देगा यहां से आपके लव रोमांस को भी देखा जाता है तो लव रोमांस के लिए भी बहुत अच्छी पोज इंट्रीजेंस को देखा तो अब मरकरी तो खुद बुद्धी का का रख यहां पर बहुत अच्छे रिजल्ट देगा दोस्तों लेकिन यहां पर सण ड्यूल साइन में बैठा हुआ है मतलब थर्ड हूस जो तीसरा हूस है और छेटा हूस है इन दोनों के जो लॉड होते है जो अब मरकरी बनते हैं मरकरी के दो रसी है एक तो तो थबस्व थाड़र्गर एक श प्स्त्रासी है तो यहां पर संद बेगे ने ड्यूल साइन की रसी हो गहीं कभी अब डिसीजन लेंगे न तो उसमें थोड़ा साबको कर्फूजया होगा की यह करे या नहीं करें यह कर नहीं करें बाकि ऑवर्ल समों आपको यहां पहुध होगे यहां पर क्रियेटीवीटी को भी देखा जाते आपकी तो आप क्रियेटिव परसनेलिटी के मालिक होंगे और यहां से आपकी कोम् collective होगी सब्सक्राइब अखी हो कि अब यहां ऑन्यक्राइम की सब्सक्राइब सब्सक्राइब मार्केटिंग युक्ता कि अद्ध अच्छेौह सब्सक्राइब हुआ है अब यहां से संध्र हावस को देखेगए सपेडे गर्पअ किसका होता है आपकर धरम का पिता का अब गुरू का होता है ऊससा खिंध तो सुर्य के अगनी कारक्त लेनेट है कि शुरी की जो एक साइब होती है कि असकी है कि धरम को ना मने यह logically माने पिता के साथ मतवेद हो सकते हैं आर्गुमेंट हो सकते हैं गुरू के साथ मतवेद हो सकते हैं यह foreign travels का भी house है तो उसमें भी दिक्कत आ सकती है आपको आ सकती है लेकिन सन यहां पे third house के result third house के जो कारकतो है characteristics है और fifth house के जो characteristics है उनको अच्छा कर देगा दोस्तों यहां पर पाउर्फुल हो जाएगा पाउर्फुल प्लेनेट है एक सब्सक्राइब करें तो लाइक करें सब्सक्राइब करें थैंक्स